सब्सक्राइब दोस्तों को नमस्कार मैंने विन देशवल अजयुनों आपके सामने एक नई वीडियो के साथ आज की वीडियो सीप्यलो बरती के बारे में हैं अगर आप ने भी तक हमारे चनल देशवाड उनलाइन को सब्सक्राइब नहीं किया है और बरती में सब ने एक जैसे दो एक्जाम दिये पहले प्री एक्जाम, फिर मैंस एक्जाम और दूसरे एक्जाम के बाद जो रिजल्ट आया रिजल्ट के बाद इस बरती को दो इस्सों में बाट दिया गया एक कुछ के इंडिडेट को बना दिया गया ASK Operator रो कुछ को बना दिया गया LCL Operator तो ASK Operator को 6000 रुपे से लेरी निर दारित की गई है जबकि Local Operator को सिरफ Commission Base पर लगाय गया है सभी सोचते हैं कि आज की महँगाई के टाइम में तने से कुछ गुजारा नहीं चल सकता तो इसी को मद्द नज़र रखते हुए रोद तक जिले के जो भी अटल सेवा केंदर ओपरेटर हैं या लोकल ओपरेटर हैं उन सब इने अपना एक मांग पत्र कहलो गयापन कहलो जिस गाउं जसिया में एक सीम मनोरलाल खटर जी की रैली थी वहाँ पर जागरुन को एक गयापन सोपा तो हमने क्या गयापन दिया है कल जैसे एक वीडियो आई थी मेवाद साइड से कि उन लोगों ने सीम साब को यापन सोपा है तो आज हमने सोपा है वही तो इसी प्रकार अगर सभी कोशित करेंगे तो सरकार जरूर इस पर ध्यान देना चाहिए तो मैं आपको बता देता हूं कि हमने क्या अपनी मांगे रखें हैं लोकल उप्रेटर और आसक उप्रेटर ने अवने बताया गया कि अर्याना सरकार ने आथ में आलमेई क्रिट विवाग दवारा दो परी और मैंस अग्जाम लेकर सीपीलों की वर्ती पूरी की गई है खास बात यह रही अच्छी बात यह रहिस वर्ती की कि यह भ अपरेटर को फैमिली एडी से सम्मंदित काम करना होगा और उनकी कोई फिक्स अलरी नहीं है वही उनको सिर्फ कमिशन मिलेगा और आप जानते हैं कि आज के समयमें गाई में च्छह जारों पे से किसी परिवार का खर्चा उठा जाना आना असम्बोस आई है तो भई हमने अपनी जो मांगी रखी हैं वो यह थी मोटी-मोटी सी मैं आपको बदा देता हूं पहला यह कि वही ए-स के ऑपरेटर और था-ल-c-l-o दोनों ने एकी प्रिक्सा दी है इनका दोनों का काम और बर्ती की युग्यता जो थी वे कलरट के समान थी तो दोनों को कलरट के समान वेतन निर्दारित किया जाए इनका और इनका कलर के समानी वेतन देया जाए दूंबर दो जो कि लोकल अपरेटर को का गया कि कमिशन बेस पर मेंता ना मिलेगा वो भी बिल्कुल गलत है वही कमिशन बेस पर इतनी चैलरी नहीं उपाएगी दो-दो एक्जाम दे के लगे हैं एक गजारों फीस बरिये सबने तो कम से कम दोनों को फिक्सलरी दी जाए तीसरी बात विबाग दवरा इनको कंपूटर प्रिंटर टेबल कुर्सी और इंटरनेट कनेक्शन की सुझदा उपलब दिक्राई जाए और च्यार चोथे नमबर पे बने बात कहीगी सीपीलो और सेल्सीलो दोनों को कल रख के समान सरकारी बत्ते और सेमाएं परदान की जाएं तो बही बात बताओं को आज का प्रोग्राम फिर रहा कैसे सबसे पहले वहां पर मिले रोतक के जो एंपी रहे थे अभी अर्वी डॉक्टर अर्विन सर्माजी से उन्होंने मारी बात बहुत बात करवएं फिर एक्स यह मन उरलाल खटरजी के पीए से उन्होंने भी मारी बात बहुत अच्छे से सुनी और साथ मैं उल्लाल खटरजी को भी अपने यह मंगों के बारे में बताया और उसका उन्होंने उम्हें ऐस्वासन दिया यह सर्क बरती भही बहुत अच्छे तर election का time है अर जगे आपको चंडीगर पंचकुला जाने की विजरूत नहीं है अर जगे रेलिया हो रही है समारों हो रहे हैं तो वहाँ पर आप अपने नेताओं से मिल सकते हैं आप कोई गलत मांग नहीं कर रहे हैं मैनत से दो-दो परिक्षाएं पास की हैं तो आप अपनी मां CPL लोग के candidate हैं SPC परकार का letter लिखे और मांग पतर लिखे जो ना वो सरकार तक पहुंचा सकें इस बारे में आपके क्या विचार हैं comment box में लिखें साथ में एक चीज में हम जो हो अपना WhatsApp ग्रूप बनाया है वाहिस के लिए हम लोगों ने उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में सेर कर दूँगा और अगर आपने भी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें ऐसे ही नहीं नहीं जानकारियां आप तक मौस्त रहेंगी तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद